सब्सक्राइब कीजिए टेक्वित तरुन चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखें नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त तरुन और आप मेरे साथ देख रहे हैं टेक्वित तरुन तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप PTM पे कोई भी 75 रुपीज तक का रिचार्ज फ्री में कर सकते हैं तो जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें और अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को तो चलिए दोस्तों शुरू करते होँ इसके लिए पहले आपको Pay T.M map डाउन लोड करने पड़ेगी जब आप इसमें पयाटी मैपको open कर लेंगे तो इसमें पहले आपको KYC करवानी बढ़ेगी तो यह आपका MINI KYC से नहीं होगा इसमें आपको पहले identification करवानी बढ़ती है इसमें आपको directly अपना अधार card number डालना पड़ता है या कोई भी अपना की identification ID, verification के लिए आपको कोई भी आपके असपास में कोई भी store होता है BTM का वहां जाके आपको verification करवानी बढ़ती है तो वहां जाके आपको KYC simply वहां जाके आपको अपना जो डाटा होता है वो आप मुप को ले जाना पड़ता है जैसे आपने अधार card दिया है तो आपको वो ले जाना पड़ेगा और या फिर आप अपने doorstep पे भी बुला सकते हैं तो आपके घर आके भी वो KYC हो जाती है तो जब आप KYC करवा लेंगे उसके बाद आपको direct mobile prepaid recharge पे जाना है आपको कोई भी number एंटर करना है जैसे हैं मैं अपना number एंटर कर देता हूँ तो इस पे आपको recharge select करना है 75 रुपेज का और आपको fast forward नहीं करना है उसकी जगा करना है आपको proceed to recharge पे click तो यहाँ आपको add a promo code में जाके यहाँ एक promo code apply करना है जो की है KYC तो जब आप KYC करवा लेंगे यहां मेरे में आ रहा है कि valid only for KYC users जब मैं KYC करवा लूँगा उसके बाद यह जो है वो apply हो जाएगा और मुझे जो है वो इसका cashback मिल जाएगा इसका proof मैं आपको अपने दूसरे पेटियम पर दिखा देता हूँ यह मेरा दूसरा नंबर है पेटियम का यहां पर यह मैं पास्बुक में जाके यह cashback जो है वो मुझे रिसीव हो गया है जो की recharge था एटल नंबर पे और प्रोमो कोड जो मैं ने apply किया था वो था KYC तो दोस्तो इस code का यूज करके आप भी free में recharge करवा सकते है 75 रुपेज तक का तो अगर आपको यह लूट पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करे में दी चैनल को